Hi guys, welcome to Exam Hunter. So दोस्तों, this is a class of BPSC special MCQ. इसमें हम लोग एक क्लास दोस्तों बता दूं कि एक क्लास दसवीं क्लास है। इससे पहले ऑलरेडी नौ क्लास आ चुके हैं, अगर आप नहीं देखे होंगे तो प्लेलिस्ट में जाके देख सकते हैं। ठीक है दोस्तों, तो आज हम क्या कर रहे हैं, पॉलिटी के एमसीक्यू कर रहे हैं, ट्वेंटी एमसीक्यू, जो सारे एमसीक्यू बीपीएससी में पूछे जा चुके हैं। सो दोस्तों, ये एमसीक्यू आपके एक तो प्रीवियस ईयर क्वेश्चन को कवर करेगा, सेकंड जो बीपीएससी आने वाला है सिक्सटी सेवेंथ उसको कवर करेगा, साथ में जो सीडीपीओ का एग्जाम आने वाला है उसको भी कवर करेगा दोस्तों। ठीक है, तो आते हैं हम स्टार्ट करते हैं। पहला क्वेश्चन है दोस्तों, फर्स्ट क्वेश्चन है कि भारतीय राजनीतिक व्यवस्था में कार्यपालिका किसके अधीन रहकर कार्य करती है। ठीक है, ये दोस्तों पैंतालीसवां बीपीएससी 2001 से 2002 में पूछ चुका है। क्लियर हो गया। अब इसको अंग्रेजी में देखो। In Indian political system the executive works under the control of, ठीक है ना, जो एग्जीक्यूटिव्स होते हैं वो किसके अंदर काम करते हैं। ठीक है, तो आपको पता होगा कि जो भी एग्जीक्यूटिव्स होते हैं, जिसको हम कार्यपालिका भी बोलते हैं, वो किसके अंदर काम करते हैं, लेजिस्लेचर के अंदर काम करते हैं। इसका ऑप्शन क्या हो जाएगा दोस्तों, बी। ठीक है, जैसे इंडिया के केस में देखोगे, इंडिया के केस में देखोगे तो क्या है, सदन जो है पार्लियामेंट का, वो कितने सदन है, दो सदन है, राज्यसभा और लोकसभा। और एग्जीक्यूटिव जो है वो क्या है, प्राइम मिनिस्टर के साथ जितने भी काउंसिल ऑफ मिनिस्टर है वो सब क्या है, एग्जीक्यूटिव बॉडी है। ठीक है, तो इसका आंसर हो जाएगा लेजिस्लेचर, बी ऑप्शन हो जाएगा। आई होप पहला क्वेश्चन क्लियर हो गया। क्वेश्चन नंबर सेकंड देखते हैं। सरकार की संसदीय व्यवस्था के विषय में निम्नलिखित में से कौन सा वक्तव्य सही है। ठीक है, विधायिका न्यायपालिका के प्रति जवाबदेह है, विधायिका कार्यकाल कार्यपालिका के प्रति जवाबदेह है। ऑप्शन सी है, विधायिका एवं कार्यपालिका दोनों स्वतंत्र है, राष्ट्रपति न्यायपालिका के प्रति जवाबदेह है। इसमें से कोई नहीं, इसमें से एक से अधिक। ठीक है दोस्तों, ये पूछा है, बता दूं ये पैंसठवां बीपीएससी 2019 में पूछा गया सवाल है।
इंग्लिश मीडियम में देखो, which of the following statement is about parliamentary system of government is correct. ठीक है, आपको पता होगा कि जो हमारा जो संसद प्रणाली है वो क्या है, हम हमारा जो गवर्नमेंट है वो कौन सिस्टम फॉलो करता है, पार्लियामेंट्री सिस्टम, जो हम कहाँ से लिए हैं, यूके से लिए हैं, यूनाइटेड किंगडम से, जिसको हम ब्रिटेन भी बोलते हैं। ठीक है, तो ऑप्शन ए है legislature is accountable to the judiciary, legislature is accountable to the executive, both legislature and executive are independent, the president, the president is accountable to the judiciary. इसमें अगर देखोगे दोस्तों तो इसमें सारे ऑप्शन क्या है, गलत है। इसका ऑप्शन हो जाएगा ई, इसमें से कोई नहीं। ठीक है, मतलब क्या है कि जो स्टेटमेंट है ना ये ऑप्शन बी, ये उल्टा दे दिया है। यहाँ पर क्या होता है जो दोस्तों, जो एग्जीक्यूटिव होता है ना वो अकाउंटेबल होता है, ना कि लेजिस्लेचर। क्लियर, यहाँ तक क्लियर हो गया? तो इसका ऑप्शन हो जाएगा ई। क्वेश्चन नंबर थ्री देखो, भारत के प्रधानमंत्री किसके प्रति जवाब जवाबदेह है? मंत्रिमंडल, राष्ट्रपति, लोकसभा, राज्यसभा, इसमें से कोई नहीं, इसमें से एक से अधिक। ये पूछा गया है दोस्तों आपको तिरसठवां बीपीएससी में। ठीक है ना, कब हुआ था? 2017 में। भारत के प्रधानमंत्री किसके प्रति जवाबदेह है? तो इसका आंसर हो जाएगा दोस्तों लोकसभा। अगर आप, अगर आप, अगर आप अनुच्छेद आर्टिकल 75 का क्लॉज 3 देखेंगे, इसका क्लॉज 3 देखेंगे तो इसमें लिखा हुआ है कि जो मंत्री परिषद है ना, सामूहिक लोकसभा के प्रति उत्तरदायी होती है। ठीक है, और जो मंत्री परिषद का जो हेड है वो कौन होता है? प्राइम मिनिस्टर। तो इसका आंसर हो जाएगा सी। अंग्रेजी में देख लो, to whom is the prime minister is accountable. ठीक है, तो इसका आंसर हो जाएगा लोकसभा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर 4, संविधान में मंत्रिमंडल शब्द का एक बार ही प्रयोग हुआ है, वह किस अनुच्छेद में हुआ है? ठीक है, यहाँ तक क्लियर हो गया। अंग्रेजी में the word cabinet, the word sorry the word cabinet used only once in the constitution. ठीक है ना, तो आपको पता होगा जो कैबिनेट वर्ड है जिसको अंग्रेजी में मंत्रिमंडल बोलते हैं, हिंदी में मंत्रिमंडल बोलते हैं दोस्तों, वो अभी तक सिर्फ एक ही अनुच्छेद में यूज हुआ है जो 352। आपको बता दें इस आर्टिकल के थ्रू हम क्या करते हैं, नेशनल इमरजेंसी लगाते हैं। ठीक है, इसका आंसर हो जाएगा इन आर्टिकल 352।
क्वेश्चन नंबर पाँच, भारत के भारत के, भारत सरकार के कानूनी विषय पर कौन परामर्श देता है? अटॉर्नी जनरल, उच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश, विधि आयोग के अध्यक्ष, इनमें से कोई नहीं। Who advises the government of India on legal matter? ये बहुत ही आसान क्वेश्चन है। Attorney general, chief justice of supreme court, chairman of the law commission, none of the, none of these. ठीक है दोस्तों, तो आपको बता दूं ये क्वेश्चन चौवालीसवां बीपीएससी 2000 में पूछे जा चुके हैं। तो ये बहुत ही आसान क्वेश्चन है। जो भी गवर्नमेंट को जो एडवाइस देता है लीगल मैटर पर, जो सेंट्रल गवर्नमेंट को, उसको क्या बोलते हैं? अटॉर्नी जनरल। ठीक है ना। अब क्वेश्चन इससे एक और पूछ सकता है कि अटॉर्नी जनरल के बारे में कौन से आर्टिकल में मेंशन है, कौन से अनुच्छेद में मेंशन है, तो आप वो भी अनुच्छेद आर्टिकल याद रख ले। आर्टिकल है छिहत्तर, ठीक है ना। आर्टिकल अनुच्छेद क्या है? सेवेंटी सिक्स। I hope ये क्लियर हो गया होगा। क्वेश्चन नंबर सिक्स आते हैं, भारत का महान्यायवादी किसके द्वारा नियुक्त किया जाता है? ठीक है ना, मतलब क्या है कि जो अटॉर्नी जनरल है उसको अपॉइंट कौन करता है, जो अटॉर्नी जनरल है उसको अपॉइंट कौन करता है? ठीक है, तो ऑप्शन है विधि मंत्री, भारत के राष्ट्रपति, लोकसभा के अध्यक्ष, प्रधानमंत्री, इसमें से कोई नहीं। तो बहुत ही आसान क्वेश्चन है। जो भी आ, देखो अब by whom the attorney general of India is appointed, ठीक है, तो इसका होगा दोस्तों जो अटॉर्नी जनरल है उसको अपॉइंट करता है प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया। ठीक है, एक क्वेश्चन सिक्सटी फोर्थ बीपीएससी 2018 में पूछा जा चुका है। सतवा, कानूनी विषयों पर राज्य सरकार को कौन सा परामर्श देता है? हमने आ, कौन परामर्श देता है? हमने क्या करा था दोस्तों कि सेंट्रल जो लेवल पर कौन देता है? अटॉर्नी जनरल देता है। तो वैसा ही एक होगा स्टेट लेवल पर, जो स्टेट गवर्नमेंट को लीगल मैटर पर एडवाइस देगा तो उसको क्या बोलते हैं? एडवोकेट जनरल। उसको दोस्तों क्या बोलते हैं हम? एडवोकेट जनरल। हमेशा दो याद ध्यान रखिएगा। I hope ये भी क्लियर हो गया। क्वेश्चन नंबर आठ देखो, आज़ादी के बाद भारत के, आज़ादी के बाद भाषा के आधार पर भारत के राज्यों का पुनर्गठन किस वर्ष में हुआ? ठीक है दोस्तों, एक क्वेश्चन पूछा गया है आपका सिक्सटी फोर्थ बीपीएससी में। ठीक है, उन्नीस सौ सैंतालीस, उन्नीस सौ इक्यावन, छप्पन, दो हजार, इसमें से कोई नहीं, इसमें से अधिक। इंग्लिश में देखो, in which year the state of India was recognised on the basis of language after independence? 1947, 1951, 1956, 2000, none of the above and more than above. तो आपको पता होना चाहिए कि जो पहला, पहली बार जो भाषा के आधार पर जो राज्य बना था उस पर एक कमीशन बैठाया गया था।
ठीक है ना, उस पर एक कमीशन बैठाया गया था। उस कमीशन ने रिपोर्ट सौंपा था दोस्तों 1956 में, ठीक है ना। इसके आधार पर भाषा के इस कमीशन के रिपोर्ट के आधार पर भाष-, भाषा के आधार पर राज्यों का पुनर्गठन हुआ, ठीक है। तो इसका आंसर हो जाएगा सी, 1956। आपको, आपको बताना है कि वो कमीशन का नाम क्या था। कमेंट बॉक्स में लिख के बताइए कि वो कमीशन का नाम क्या था। और सबसे पहला जो लैंग्वेज के आधार पर बनने वाला स्टेट कौन है, ये भी बताइएगा। दो क्वेश्चन है, ठीक है। अब आ जाओ क्वेश्चन नंबर 9, लोकसभा के नेता कौन होता है? काफी आसान क्वेश्चन है। लोकसभा के नेता कौन होता है? तो इसका आंसर हो जाएगा प्रधानमंत्री। Who is the leader of Lok Sabha? तो प्राइम मिनिस्टर। अगर आप अनुच्छेद 75 का क्लॉज 1 पढ़ेंगे, आर्टिकल 75 का क्लॉज 1 पढ़ेंगे तो इसमें मेंशन है, ठीक है। देखो अब लोकसभा के लिए चुनाव में निर्वाचित होने के लिए किस व्यक्ति के लिए, आ, किसी व्यक्ति के लिए न्यूनतम आयु सीमा कितनी होनी चाहिए? द, मतलब क्या है कि the minimum age limit of a person to be elected in the Lok Sabha. अगर लोकसभा में आप चुनाव लड़ते हैं तो आपका मिनिमम एज क्या होना चाहिए, क्वेश्चन ये पूछा है दोस्तों, ठीक है। तो हमेशा ध्यान रखना वो होना चाहिए 25 साल। वो क्या होता है? 25 साल। देखो अब क्या है, लोकसभा के लिए कितना एज मिनिमम चाहिए? 25 साल। और राज्यसभा के लिए कितना चाहिए? 30 साल, ठीक है। ये आप आर्टिकल अनुच्छेद 84 में देख सकते हैं। एक क्वेश्चन पूछा गया है फोर्टी फिफ्थ बीपीएससी 2001 से 2002 में, ठीक है। क्वेश्चन नंबर 11 देखो, लोकसभा के सदस्य चुने जाने के लिए किसी, देखो अब एक क्वेश्चन रिपीट हुआ है क्योंकि ये क्वेश्चन क्या है दोबारा पूछा गया है सिक्सटी थर्ड बीपीएससी में। एक कहाँ पूछा गया है? सिक्सटी थर्ड बीपीएससी में, ठीक है। लोकसभा सदस्य चुने, चुने जाने के लिए किसी व्यक्ति, किसी व्यक्ति को कम से कम कितनी एज होनी चाहिए? तो इसका आंसर आपको पता होगा, ऑलरेडी हमने कर रखा है 23। तो इसीलिए है कि बिहार के जो प्रीवियस ईयर क्वेश्चन करके जाओगे तो बिहार के बहुत सारे ऐसे क्वेश्चन हैं दोस्तों जो रिपीट होते हैं। तो इसका आंसर हो जाएगा सिक्स, ट्वेंटी फिफ्थ ईयर्स। संसद, हाँ देखो अब ये सबसे ट्रिकी क्वेश्चन है, संसद सदस्य बनने हेतु न्यूनतम उम्र क्या होना चाहिए, ठीक है ना। 18 वर्ष, 21 वर्ष, 25 वर्ष, 30 वर्ष, इसमें से कोई नहीं, इसमें से एक से अधिक। ये सिक्सटी थर्ड बीपीएससी 2017 में पूछा गया है, ठीक है, अब इसका अंग्रेजी देखो, what is the minimum age to become a member of parliament, minimum age to become a member of parliament. तो हमने क्या पढ़ा था कि लोकसभा का 25 साल चाहिए मिनिमम, राज्यसभा का क्या चाहिए 30, ठीक है ना। तो इसमें लोग कंफ्यूज होकर क्या कर देते हैं कि लोग सोच रहे होंगे कि 25 भी सही होगा और 30 भी सही होगा, तो इसमें से ई लगा देंगे। लेकिन यहाँ पर क्या बोल रहा है कि न्यूनतम सबसे मिनिमम क्या चाहिए, तो मिनिमम क्या है दोस्तों 25 चाहिए। मिनिमम क्या है इसमें 25 और 30 में मिनिमम क्या है 25 है, तो इसका आंसर हो जाएगा C, the minimum age to become a member of parliament is 25 years. ठीक है, क्वेश्चन नंबर 13, लोकसभा चुनाव का कोई प्रत्याशा, प्रत्याशी अपने जमानत खो देता है तो यदि उसे प्राप्त ना हो सका, जैसे सपोज करो कि आप लोकसभा का चुनाव लड़ते हैं, इस सबको लड़ते हैं, ठीक है, पहले इंग्लिश में देखो, a candidate, a candidate for the election to the Lok Sabha loses his security if he unable to obtain इतना वोट। मतलब क्या आता है कि अब लोकसभा का चुनाव लड़ेंगे तब वो कुछ पैसे जमा करने होते हैं और एक क्राइटेरिया होता है कि अगर उतना वोट नहीं पाएंगे तो आपका, आपका क्या होगा कि इतना अगर वैलिड वोट नहीं पाएंगे तो आप जो पैसा जमा किए हैं वो आपको वापस नहीं मिलेगा। ठीक है, तो इसका आंसर एक काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों, इसका आप आंसर क्या करें कि रट ले। ठीक है, देखो अब कोई भी कैंडिडेट अगर वोट लड़ता है तो अगर वो मिनिमम क्राइटेरिया जो होता है उतना परसेंटेज ऑफ वोट नहीं ला पाता है, ठीक है ना, वो, वो क्राइटेरिया क्या है, 1/6 है, 1/6 ऑफ the valid vote अगर नहीं ला पाता है, यहाँ पर क्या है ऑप्शन में कुछ दिया नहीं हुआ, ऑप्शन क्या हो जाएगा 1/6। ठीक है, अगर इतना वोट नहीं ला पाता है तो उसके जो पैसे हैं वो जो सिक्योरिटी है वो उसे मिलेगा नहीं। A right to representation of people act 1951 में ये दिया गया है, ठीक है, जिसको बोलते हैं जन प्रतिनिधित्व अधिनियम 1951। क्वेश्चन नंबर 14 देखो, लोकसभा में राज्यसभा की सीटों का आवंटन सन 1971 की जनगणना पर आधारित है, राज्यवार की सीटों का। जैसे क्या है कि बिहार में लोकसभा का कितना सीट है, ठीक है, एक कमेंट करके आप बताइए। तो हर स्टेट जो है ना उसके अलग-अलग सीट्स होते हैं, ठीक है। सबसे ज़्यादा किसके पास है, उत्तर प्रदेश के पास है, ठीक है। तो क्वेश्चन पूछ रहा है कि जो राज्य का जो सीट का आवंटन है ना वो इसके सन 1971 के जनगणना पर आधारित है। सबसे पहले तो ये याद रख ले, ये पीटी में पूछता है, यह कब तक चलेगा, ये जो आधारित है ये कब तक रहेगा, ठीक है ना। बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, क्वेश्चन I hope clear हो गया होगा। अब अंग्रेजी में देखो, बोल रहा है कि the state wise allocation of seats in Lok Sabha is based on 1971 census. इसको आपको याद रखना होगा, एक क्वेश्चन इससे बन सकता है। For what year will this determination remain in place, ठीक है ना। तो ये जो 1971 सेंसस पर जो आधारित सीट्स जो राज्यों को दिया गया है वो 2026 तक लागू रहेगा। वो कब तक लागू रहेगा, 2026 तक, ठीक है।
अब इस 2026 कौन से संशोधन के थ्रू किया गया है, कौन से संवैधानिक संशोधन के थ्रू करके बता बढ़ा दिया गया है, तो उसको भी याद रखिएगा। चौवालीसवां, सॉरी, एटी फोर्थ, चौरासीवा जो संविधा-, संवैधानिक संशोधन है, कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट एक्ट है, उसके थ्रू कब हुआ था? 2000 में हुआ था, ठीक है ना। तो इसके थ्रू इसका बढ़ाकर डेट 2026 रख दिया। तो क्वेश्चन नंबर तीन क्वेश्चन इसमें पूछा जा सकता है कि कौन से सेंसस पर अभी जो स्टेट का जो एलोकेशन है सीट्स का, कौन से सेंसस पर आधारित है, तो 1971, ठीक है। कब तक है? 2026। 2026 कौन से संवैधानिक संशोधन करके बढ़ाया गया, तो eighty fourth constitutional amendment act 2000, ठीक है। 15 देखो, वर्तमान लोकसभा के प्रत्येक सदस्य के लिए स्थानों का आवंटन आधारित है कौन से जनगणना पर। The allocation of seat of each state in in the present Lok Sabha based on, ये हमने ऑलरेडी कर चुके हैं, 1971 सेंसस पर ये आधारित है, ठीक है। क्वेश्चन नंबर 16 देखो, निम्नलिखित भारतीय राज्यों में से किसकी राज्य विधानसभा के सदस्य की संख्या अधिक है? देखो अब थोड़ा ये दिस टाइप एक रैंडम क्वेश्चन है तो सारे स्टेट का याद होगा नहीं। ये सिक्सटी फिफ्थ बीपीएससी 2019 में पूछा है कि इस जो जितने भी स्टेट है ना, इसमें से जो राज्य जो सदस्य विधानसभा का जो सीट्स है किसके ज्यादा हैं, ठीक है। अंग्रेजी में देखो, which of the following Indian state has the largest number of largest number of member in the state legislative assembly, ठीक है ना। तो इसमें क्या है कि इसमें रट्टा मार वाला आंसर है, क्वेश्चन है। इसका आंसर हो जाएगा दोस्तों हिमाचल प्रदेश। बाकी जो अरुणाचल प्रदेश, मणिपुर और मेघालय के कंपेयर में देखें तो हिमाचल प्रदेश का ज्यादा है, ठीक है। हिमाचल प्रदेश का क्या है दोस्तों, ज्यादा है। अब, अब देखोगे हिमाचल प्रदेश का कितने हैं तो 68 है। अब देखो अब क्वेश्चन नंबर 17, लोकसभा में एंग्लो, अंगल यहाँ पर लिखा हुआ है, एंग्लो भारतीय समुदाय की सदस्य मनोनीत करने की शक्ति किसके पास है? देखो अब इससे बड़ा ये करंट न्यूज भी है, इसको आप ध्यान से रखना। Who has the power to nominate the member from the Anglo Indian community to the Lok Sabha? तो ये था पहले प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया। अब क्या करता था कि प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया जो थे वो लोकसभा में दो मेंबर को नॉमिनेट करते थे एंग्लो, ठीक है। लेकिन इसको अब हटा दिया गया है। अब एंग्लो इंडियन कम्युनिटी का मेंबर अब इलेक्ट नहीं होता है, वो संवैधानिक संशोधन करके हटा दिया गया है। तो ये क्वेश्चन पहले का है, ये क्वेश्चन कब का है दोस्तों, ये पहले का है, बहुत पहले पूछा जा चुका है, इसीलिए, इसीलिए ये अब रेलिवेंट नहीं है। पूछ सकता है कि अभी कौन से संवैधानिक संशोधन के द्वारा हटाया गया है, तो इसको आप कमेंट बॉक्स में करके बताएँ कि कौन से संवैधानिक संशोधन के द्वारा जो एंग्लो इंडियन कम्युनिटी को, नॉमिनेट करते थे प्रेसिडेंट दो सीट के लिए, ये पार्लियामेंट में करते, लोकसभा में करते थे और स्टेट में एक सीट के लिए होता था, इसको अब खारिज कर दिया गया है। तो आप संवैधानिक संशोधन का कमेंट बॉक्स में करके बताइए, ठीक है। क्वेश्चन नंबर अठारह, भारतीय संविधान में किस अनुच्छेद के अंतर्गत लोकसभा में अनुसूचित जातियों के आरक्षण का प्रावधान किया गया है? ठीक है, under which article of the Indian Constitution the provision of reservation of schedule caste was made in the Lok Sabha? ठीक है, तो काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये पूछा गया है दोस्तों सिक्सटी फोर्थ बीपीएससी में, ठीक है ना। तो under which article of the Indian Constitution the provision of reservation of the schedule caste were made in the Lok Sabha, तो इसका हो जाएगा दोस्तों आर्टिकल 330। आर्टिकल 330 के तहत लोकसभा में मेंशन किया गया है कि शेड्यूल कास्ट को रिजर्वेशन मिलेगा, ठीक है। क्वेश्चन नंबर 19 देखो, लोकसभा के कार्यकाल पूरा होने के पहले भंग किया जा सकता है, कैसे? राष्ट्रपति द्वारा जो गिवन ऑप्शन है उसको पढ़ लीजिए। अब इसको अगर आप अंग्रेजी में देखोगे तो बोलता है कि Lok Sabha can be dissolve before the completion of the term. देखो लोकसभा का टर्म कितना होता है दोस्तों, पाँच साल होता है, फाइव ईयर्स होता है। तो पाँच साल से पहले कब वो डिजॉल्व हो सकता है? जब प्राइम मिनिस्टर रिकमेंड करे प्रेसिडेंट को कि हम मेरा जो लोकसभा का जो अभी जो लोकसभा जो चल रहा है उसको हम डिजॉल्व करना चाहते हैं, तो इसका आंसर हो जाएगा by the president on the recommendation of prime minister. कभी कभी क्या होता है, प्रधानमंत्री के सिफारिश पर राष्ट्रपति के द्वारा। कभी कभी क्या होता है दोस्तों कि बीच में ही पाँच साल के अंदर ही क्या होता है कि जो मेजोरिटी होता है वो लूज कर जाता है, ठीक है ना, जो रूलिंग गवर्नमेंट है वो मेजोरिटी लूज कर जाता है। आ, क्यों लूज करेगा? कोई जो कोलिशन गवर्नमेंट कोई उसका जो साथी होगा उसको साथ छोड़ के चला जाएगा। तो इस कंडीशन में क्या होता है कि प्रधानमंत्री राष्ट्रपति को सिफारिश करता है कि इस लोकसभा को भंग कर दीजिए, एक नया इलेक्शन करवाइए, ठीक है। तो इसका आंसर हो जाएगा डी। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी, लोकसभा को उसके कार्यकाल की समाप्ति के पूर्व ही भंग किया जा सकता है। आ, ये काफी आसान क्वेश्चन है। Lok Sabha can be dissolve before the expiry of its term by the president at his will, by the speaker, by the president on the advice of council of minister, by the president on the advice of, by the president on the advice of president. अध्यक्ष की सलाह, यहाँ पर प्रेसिडेंट नहीं होना चाहिए, ठीक है ना, स्पीकर होना चाहिए, ठीक है। तो यहाँ पर दोस्तों आपको पता होना चाहिए कि हमने पहले क्या पढ़ा था कि प्रधान राष्ट्रपति डिसॉल्व करता है, भंग करता है, लेकिन प्रधानमंत्री के सलाह पर। तो प्रधानमंत्री का जो काउंसिल ऑफ मिनिस्टर जो होते हैं ना, उसके हेड कौन होते हैं? प्रधानमंत्री होते हैं। तो इसका ऑप्शन हो जाएगा सी। यहाँ तक क्लियर हो गया आपको। तो आज के लिए दोस्तों इतना ही। आज हमने बीस क्वेश्चन किया है, किए हैं, फिर कल आएंगे एमसीक्यू बीस क्वेश्चन करेंगे, इसमें बिहार के जितने भी क्वेश्चन पूछे गए हैं उसको कर लेंगे। इस चैनल को देखने के लिए धन्यवाद। आपका दिन शुभ हो।